नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, आज का ये जो अपडेट है इसमें बिल्कुल आप सभी लोग हेडिंग पढ़ सकते हैं। लिखा है Nursing officer के सात हज़ार चार सौ तिरासी पदों की रिक्ति। तो दोस्तों Nursing officer की जो वैकेंसी है ग्रुप बी के अंतर्गत यहाँ पे रहने वाली है। Nursing officer के करीब करीब सात हज़ार चार सौ से भी ज़्यादा रिक्त पदों को इसमें यहाँ पे शामिल कर लिया गया। इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना है। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे किस तरीके से अप्लाई करना है, अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या रहेगी, पोस्ट वाइज कितनी क्या वैकेंसी इसमें यहाँ पे रहने वाली है, एज लिमिट, क्वालिफिकेशन और सैलरी पैकेज, सारी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगी। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, अंत तक देखना, पूरी इन्फॉर्मेशन इसमें यहाँ पे अपन कवर कर लेंगे। तो चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट हम लोग यहाँ पे नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन की ओर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्रुप बी की ये वैकेंसी है और Nursing officer की ये पोस्ट है और सात हज़ार से भी ज़्यादा रिक्त पद इसमें यहाँ पे शामिल किए जा रहे हैं। और दोस्तों देखिए, ये जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ की गई उड़ीसा नर्सिंग सेवा के अंतर्गत यहाँ पे रहने वाली है। तो दोस्तों ये जो Recruitment है OSSSSC द्वारा ये Recruitment यहाँ पे जारी हुआ है। बम्पर यहाँ पे वैकेंसी इसमें शामिल कर ली गई है। क्वालिफिकेशन की जानकारी देखिए, यहाँ पे देखिए लिखा है योग्यता, उम्मीदवार को जो है यहाँ पे डिप्लोमा या फिर BSC नर्सिंग, तो BSC नर्सिंग और जो GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जानकारी उपलब्ध है। इसके बाद एज लिमिट देखें, 21 से 38 साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई और जो रिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट हैं आपको एज में रिलैक्सेशन आयु में छूट आपको दी जाएगी। इसके बाद देखिए वेतन आपको कितना मिलेगा, तो लेवल एट सीपीसी पेमेंट ट्रक्स वेतन ये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी आपको दे दी जाएगी। ये वेतन आपको इसमें यहाँ पे मिलेगा। इसके बाद देखिए कैसे अप्लाई करना है, तो देखिए ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसके थ्रू आप लोग जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे। और इसके बाद जो अगली इन्फॉर्मेशन है वो रहेगी आपकी चयन प्रक्रिया की। तो जो आपका सिलेक्शन है लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा, सौ अंकों की आपकी ये परीक्षा ली जाएगी और दो घंटे का ये एग्ज़ाम आपका यहाँ पे रहने वाला है। इसके अंदर जो है आपको नेगेटिव मार्किंग भी रहने वाली है। तो दोस्तों देखिए, अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि क्या अदर स्टेट्स के कैंडिडेट इस वैकेंसी को अप्लाई कर पाएंगे या नहीं। तो दोस्तों देखिए, आपको बताना चाहता हूँ, जिस किसी भी कैंडिडेट्स के पास उड़ीसा राज्य का नर्सिंग काउंसिल में यदि आपके पास रजिस्ट्रेशन है, सिर्फ वही कैंडिडेट्स आप लोग इस वैकेंसी में अप्लाई कर पाएंगे। तो उड़ीसा नर्सिंग काउंसिल में आप लोग रजिस्टर्ड हैं, GNM कैंडिडेट्स हो चाहे BSC नर्सिंग कैंडिडेट्स हो, आप लोग इस वैकेंसी को ऑनलाइन आवेदन कर दें। पूरी जानकारी यहाँ पे कवर की, आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आगे की हर वैकेंसी की जानकारी आपको मिलती रहे तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें, हर अपडेट वैकेंसी का आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.